अगर आप enumerator हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद खान जमाली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आपका काम क्या है, यानी कि जो इन्यूमरेटर्स का काम होता है वो इस census में किस तरह का है। जो पहले census हम करके आ चुके हैं उनका तरीक़ेकार कुछ अलग था, इस बार census का तरीक़ेकार कुछ अलग है। क्यों? क्योंकि इस बार डिजिटली census किया जा रहा है। तमाम census के डेटा जो है उसे डिजिटलाइज़ किया जा रहा है। इसके लिए नया दस सिस्टम मुतारफ़ करवा चुका है, जिसकी ट्रेनिंग भी आपको करवाई चुकी है। अगर फिर भी आपके जहन में कोई ऐसा सवाल है जो आपको अभी तक समझ में नहीं आ रहा, तो इसके लिए आज ये मुकम्मल वीडियो देखें, तो इंशाअल्लाह ताला आपके सारे मसाइल का हल इसी वीडियो में से हल हो जाएंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक कर लें। सबसे पहले टैबलेट को ऑन कर लें। टैबलेट को ऑन करने के बाद सबसे पहला काम उसमें ये करना है आपको कि आपने सबसे पहले मैप्स में जाकर मैप्स डाउनलोड कर लेना है। मैप्स डाउनलोड हो जाएंगे तो आपको स्क्रीन पर लिखा आ जाएगा कि आपका मैप्स डाउनलोड हो चुके हैं। तो ठीक है, एक ऑप्शन आएगा, उसको ठीक है पर क्लिक करके आप जीपीएस एंड लोकेशन वाले एप्लीकेशन में चले जाएं। वहाँ पर उसको थोड़ी देर तक रन करें, वो खुद ब खुद अपने डेटा को एनालाइज कर लेगा और जीपीएस के साथ कनेक्टेड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो वहाँ पर आपको मुख्तलिफ झंडे नज़र आएंगे छोटे छोटे, इसका मतलब है कि वो सैटेलाइट के साथ कनेक्ट हो चुका है। उसके बाद आप लिस्टिंग में चले जाएं, यानी कि लिस्टिंग एप्लीकेशन जो है उसमें चले जाएं। सबसे पहला काम आप करें, अपना प्रोफाइल चेक कर लें कि वाकई ये ब्लॉक जो आपके डिवाइस में है वो आपके नाम से रजिस्टर्ड भी है या नहीं है। ब्लॉक शुरू करने का तरीक़ेकार ये है, जो ब्लॉक आपको पहले दिया गया है हमेशा पहले उसी को स्टार्ट करें, वरना आपका ब्लॉक पंद्रह दिन के बाद बंद हो जाएगा, उसके बाद आप उसमें काम नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए हमेशा पहले वाले ब्लॉक का इंतखाब करें। ये, ये ब्लॉक आपके डिवाइस पर पहले से ही मौजूद हैं, जिसके ऊपर उनकी डेट लिखे हुए हैं कि कौन सा ब्लॉक किस डेट से शुरू होगा और किस डेट को ख़त्म होगा। तो जो ब्लॉक फर्स्ट मार्च से शुरू हो रहा है पहले ही उसको स्टार्ट करें। उसके बाद जो दूसरा ब्लॉक आपको दिख रहा होगा वो सोलह मार्च से स्टार्ट हो रहा होगा, तो उसको पहले छोड़ पहले मार्च वाले ब्लॉक को स्टार्ट कर लें। अब सवाल यह है कि ब्लॉक में जाने के बाद सबसे पहले क्या काम करना है। सबसे पहले वहाँ पर जाकर आपको जीपीएस एंड लोकेशन का एप्लीकेशन ऑन कर लेना है और डिवाइस को सैटेलाइट के साथ कनेक्ट कर लेना है। आप थोड़ी देर तक एप्लीकेशन को खोले रखेंगे तो डिवाइस खुद को ऑटोमेटिकली कनेक्ट कर लेगा सैटेलाइट के साथ, जिसके ज़रिए आपको जियो टैग में परेशानी नहीं होगी। जैसे आप अपना पहला ब्लॉक ओपन करेंगे डिवाइस के अंदर तो ऑप्शन आएगा शुरू करें, तो शुरू करें पर क्लिक करें और ब्लॉक को स्टार्ट करें। ब्लॉक स्टार्ट होने के बाद स्क्रीन पर ऑप्शन आएगा नई इमारत शामिल करें, तो नई इमारत शामिल करें पर क्लिक करें और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इमारत का नंबर ऑटोमेटिकली जनरेट होकर आपके स्क्रीन के ऊपर वाले हिस्से में आ जाएगा, जिसमें इमारत का सिलसिलेवार नंबर के नाम से वो शो होगा। तो वही नंबर आपको दीवार पर मीम शीन के साथ लिखना है। ये पहली इमारत का जो नंबर होगा वो ज़ीरो ज़ीरो वन से शुरू होगा। इस तरह जैसे आप इमारत दर्ज करते जाएंगे ऑटोमेटिकली नंबर खुद ब खुद बढ़ते जाएंगे, जो कि आपको टैब बताता रहेगा। इमारत दर्ज करेंगे, क्लिक करने के बाद एकदम से आपके स्क्रीन पर एक नक्शा ओपन हो जाएगा, जिसके तहत आप उस बिल्डिंग को जियो टैग करेंगे। जियो टैग क्या है? जियो टैग यानी उस बिल्डिंग का जो नक्शे में दिखाया गया मौजूदा जगह है उसके ऊपर या तो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा सैटेलाइट, अगर सैटेलाइट अवेलेबल नहीं है यानी कि वो निशान खुद ब खुद नहीं आ रहा 20 सेकंड के अंदर, तो फिर आपको मैन्युअली ऐड करना पड़ेगा। उस जगह के ऊपर आपको उंगली रख के थोड़ी देर तक दबाएंगे तो एक पिन का निशान आ जाएगा। जब पिन का निशान आ जाएगा तो जियो टैग हो जाएगा। उसके बाद वो ऑटोमेटिकली आगे बढ़ जाएगा। यहाँ पर ऊपर एक कॉलम जो आएंगे उसमें इमारत की नौइयत पूछी जाएगी। इमारत किस नौइयत की है, सिंगल इमारत है, डबल इमारत है, यानी कसीर मरहला इमारत है, रिहायशी है, मुआशी है, या स्कूल है, मस्जिद है, मदरसा है, वगैरह वगैरह के ऑप्शन आपके स्क्रीन पर अवेलेबल होंगे। उनमें से आपको सेलेक्ट करना होगा। घर पर क्लिक करके महफूज कर लें। जैसे आप घर को महफूज करेंगे तो नया ऑप्शन आ जाएगा कि घराना शामिल करें। अब यहाँ पर आप देखें कि इस घर के अंदर कितने घराने रहते हैं, तो इसको अब इसका पता आपको कैसे चलेगा? तो ये बात आपने उनसे पूछनी है जो कि घर से बाहर शख्स आपके साथ मिलने आया है। तो उससे पूछ लें कि भाई इस घर में कितने फैमिलीज़ रहते हैं और क्या-क्या उनकी एक्टिविटीज़ हैं। तो सबसे पहले आप उनसे पूछें कि इस घर में कितने फैमिलीज़ हैं। सबसे पहला सवाल तो यही बनता है। अगर वो कहता है कि भाई हमारी एक ही फैमिली रहती है, तो फिर आप उससे घर के सरबराह का नाम पूछें, जो कि नया घराना शामिल करने के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा। तो सबसे पहले सरबराह का नाम दर्ज कर लें। ये, ये इंदराज डिवाइस पर सिर्फ इंग्लिश कीबोर्ड पर ही अवेलेबल हैं, आपको इंग्लिश पर ही टाइप करना होगा। सिंधी या उर्दू ज़बान आपके पास अवेलेबल नहीं है। तो इस बात का अभी से आप ज़हन बना लें कि आपको तमाम इंदराज इंग्लिश में ही दर्ज करने होंगे। इसके बाद घर के सरबराह का मोबाइल नंबर या टेलीफोन नंबर आप दर्ज करेंगे। मोबाइल नंबर दर्ज करने की सूरत में मोबाइल कंपनीज़ के जो कोड हैं वो पहले से डिवाइस में अवेलेबल हैं, वहाँ से आपको कोड सेलेक्ट करना होगा। मिसाल के तौर पर ज़ीरो तीन सौ, तीन सौ एक, ज़ीरो तीन सौ दो, ज़ीरो तीन सौ चार वगैरह वगैरह जितने भी कंपनीज़ हैं उनके कोड वहाँ पर अवेलेबल हैं, आप वहाँ से कोड सेलेक्ट करेंगे। बकिया नंबर जो सात नंबर होते हैं वो आपको दर्ज करने पड़ेंगे। इसके बाद तीसरा कॉलम है कि घर में कोई मुआशी सरगर्मी तो नहीं है, अगर है तो वहाँ पर क्लिक करके घराने को महफूज कर लें।
तो यहाँ पर आपका घराना महफूज हो गया। जैसे ही आप घराने को महफूज करेंगे तो आपकी स्क्रीन पर दो ऑप्शन आएंगे कि नया घराना शामिल करें या फिर इस यूनिट को मुकम्मल करके सेव कर लें। अगर किसी घर में एक ही फैमिली है तो फिर आप यूनिट को महफूज कर लें। अगर दो फैमिलीज़ हैं तो आप यहाँ पर नया घराना का ऑप्शन पर दोबारा क्लिक करके दूसरे घराने का जो सरबराह है उसका नाम, मोबाइल नंबर और घर में होने वाली मुआशी सरगर्मी के बारे में आप डेटा डालकर फिर उस घर को भी महफूज कर लें। इस तरह किसी घर में एक फैमिली, दो फैमिली या इससे भी ज़्यादा फैमिलीज़ हो सकती हैं। इस सूरत में इमारत एक ही काउंट होगी और फैमिलीज़ अलग अलग काउंट होंगे। यहाँ पर एक बात ध्यान में रख लें कि फैमिलीज़ का घराना नंबर जो है वो दीवार पर नहीं लिखना, वो सिर्फ टेप में ही रहेगा। आपको सिर्फ दीवार पर इमारत नंबर लिखना है जो कि टेप आपको बताता रहेगा। आपके स्क्रीन के ऊपर वाइट पट्टी जो है उस पर वो इमारत का सिलसिलावार नंबर के नाम से लिखा हुआ आएगा। आप जितने भी घराने शामिल करते जाएंगे लेकिन इमारत नंबर वही रहेगा। जब ये पूरे घराने आप उस इमारत के अंदर दर्ज कर लेंगे तो उसके बाद यूनिट को महफूज कर लें। जब यूनिट महफूज हो जाएगा तो वो पूरा एक स्लाइड की तरह आपकी स्क्रीन पर शो होता रहेगा कि आपने ये इस इमारत को महफूज कर लिया है। इस तरह फिर इसके बाद आप अगले इमारत पर चले जाएं, वहाँ पर जाकर फिर आपके स्क्रीन पर ऑप्शन आएगा नई इमारत शामिल करें, तो उस पर क्लिक करके यही प्रोसेस दोहराते हुए पूरे ब्लॉक को चक्कर लगाकर आपको कंप्लीट करना है। ब्लॉक के अंदर मौजूद हर बिल्डिंग को आपने इमारत का नंबर ज़रूर देना है, चाहे वो बंद कमरा ही क्यों ना हो, जनरेटर रूम हो, क्वार्टर हो, स्टोर रूम हो, जो भी हो आपको उसको इमारत का नंबर देना है। इमारत वो चीज़ है जिसकी चार दीवारी हो और छत हो तो वो इमारत काउंट होगी और उसे इमारत का नंबर दिया जाएगा। इस सूरत में जब आप उस इमारत का इंदराज करेंगे नई इमारत शामिल करने वाले कॉलम पर, तो वहाँ पर घर, स्कूल वगैरह के बाद आखिर में दीगर का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक कर लें। अगर आपकी फहरिस्त में उसका कोई मैचिंग है तो आप वो सेलेक्ट कर लें, जैसे क्वार्टर है या जनरेटर रूम है या कैंटीन वगैरह का। अगर नहीं है तो आप दीगर में क्लिक कर लें। और वहाँ पर जो ऑप्शन आता है इस यहाँ पर कोई रहता है कि नहीं, तो वहाँ पर आप नहीं पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसको सिर्फ इमारत नंबर ही मिलेगा, कोई घराना नंबर उस इमारत को नहीं मिलेगा, वो आपका ऑप्शन ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। इस तरह आप उसको भी महफूज कर लें। तो ये था सिंगल यूनिट यानी इंडिविजुअल जो घर होते हैं उनके बारे में। इसके बाद आता है कसीर मरहला यानी जो प्लाजा वगैरह हैं उनके बारे में। प्लाजा का इंदराज जब आप नई इमारत पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर कसीर मरहला का ऑप्शन आएगा। कसीर मरहला में कसीर मरहला रहायशी, कसीर मरहला मुआशी या कसीर मरहला रिहायशी व मुआशी। अगर कोई ऐसा फ्लैट है जिसके ऊपर रहायश है और नीचे दुकानें हैं तो वो कसीर मरहला रिहायशी व मुआशी में काउंट होगा। अगरचे सिर्फ रहायशी है तो रहायशी में काउंट होगा, अगर सिर्फ सिर्फ मुआशी है तो सिर्फ मुआशी में ही काउंट होगा। रिहायशी से मुराद वो जगह जो सिर्फ रहायश के लिए इस्तेमाल होता हो और मुआशी से मुराद वो जगह जो सिर्फ मुआशी सरगर्मी यानी कारोबार के लिए इस्तेमाल होती हो। और रिहायशी व मुआशी का मतलब यही है कि उसमें रिहाइश भी हो और कारोबार भी हो। आम तौर पर हमारे यहाँ जितने भी फ्लैट्स होते हैं वो रिहायशी व मुआशी होते हैं। कहीं कहीं पर सिर्फ रिहायशी भी हैं, कहीं कहीं पर सिर्फ मुआशी भी हैं, जैसे मॉल वगैरह होते हैं। मॉल वगैरह में रिहाइश नहीं होती, चार चार मंजिलें वो सिर्फ कारोबार के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। यहाँ बड़े बड़े ऑफिस होते हैं जैसे स्टेट लाइफ बिल्डिंग वगैरह होते हैं, तो वहाँ पर सिर्फ सरगर्मियाँ होती हैं। तो अब बात करते हैं कसीर मरहला रिहायशी इमारत के बारे में। तो कसीर मरहला रिहायशी इमारत के बाहर एक नंबर लगेगा। जैसे ही आप टैब में नई इमारत शामिल करेंगे तो उस पर आप कसीर मरहला रिहायशी इमारत सेलेक्ट करें तो ऑटोमेटिकली आपको एक सिलसिलेवार नंबर यानी इमारत का सिलसिलेवार नंबर शो हो जाएगा। वो आप इमारत के मेन गेट पर दर्ज करेंगे। जब आप कसीर मरहला रिहायशी इमारत सेलेक्ट करेंगे तो वो आपसे पूछेगा कि इसके अंदर कितने यूनिट्स हैं, यानी कितने फ्लोर्स हैं। यूनिट का मतलब फ्लोर होता है। तो आप अगर आप चार फ्लोर हैं तो चार करें, पाँच फ्लोर हैं तो पाँच फ्लोर करें। इस तरह जितने फ्लोर्स आपके सामने हैं कसीर मरहला इमारत में वो आप दर्ज कर लें। इसके बाद आपको उतने फ्लोर कंप्लीट करने होंगे, इसके अलावा इमारत सेव नहीं होगा। तो आपको पहले ही तय कर लेना है कि कितने इमारत के फ्लोर्स हैं, तो आप उतने यूनिट सेलेक्ट कर लें। तो आप, वो आपको हर मंजिल के हिसाब से एक यूनिट शो करेगा। तो उसके अंदर आप जो फ्लैट्स हैं उसको नई इमारत के बजाय यूनिट की इंदराज के हिसाब से इंदराज करते जाएंगे। प्लाजा के अंदर मौजूद हर एक फ्लैट एक यूनिट कहलाएगी, जिसको सब नंबर ऑटोमेटिकली टैब के ज़रिए जारी कर दिया जाएगा। इमारत का सिलसिलेवार नंबर वही रहेगा, यूनिट नंबर उसका अलग हो जाएगा। तो वो इमारत नंबर के साथ यूनिट नंबर आपको हर फ्लैट के दरवाजे पर मीम शीन के साथ लिखना पड़ेगा। इसी तरह जब आप रिहायशी व मुआशी कसीर मरहला इमारत सेलेक्ट करेंगे तो जब भी आप उसमें यूनिट का इंदराज करेंगे तो वो आपसे पूछेगा कि रिहायशी इसी में आप यूनिट इंदराज करना चाहते हैं या मुआशी यूनिट इंदराज करना चाहते हैं। तो अगर आप पहले दुकानें कर रहे हैं तो मुआशी पर सेलेक्ट करें और मुआशी यूनिट दर्ज करें, और अगर आप ऊपर फ्लैट कर रहे हैं तो आप रिहायशी जो यूनिट है उसका इंदराज करें। फ्लैट का यूनिट इंदराज करने के बाद वही सेम प्रोसेस होगा जो कि हम पहले घरों के अंदर इस्तेमाल कर चुके हैं कि पहले सरबराह का नाम, उसका मोबाइल नंबर और घर के अंदर होने वाली कोई मुआशी सरगर्मी वगैरह की डिटेल आप देंगे। उसके बाद आप उस यूनिट को महफूज कर लेंगे और अगले फ्लैट पे आप चले जाएंगे। इसी तरह अगर मुआशी सरगर्मी पर आप काम कर रहे हैं तो जो पहला दुकान है उसका आपको इंदराज करना होगा, उसके बाद दूसरे का। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ जानी चाहिए। अगर फिर भी कोई बात आपको समझ में नहीं आ रही तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं एन्यूमरेशन की। तो एन्यूमरेशन स्टार्ट करने से पहले आपको लिस्टिंग कंप्लीट करनी होगी हर हाल में। लिस्टिंग की एप्लीकेशन में लिस्टिंग मुकम्मल कर लें और डेटा को सेव कर लें। तो वहाँ पर आपके पास कंप्लीट का ऑप्शन आ रहा है, तो उसको दबा के डेटा को कंप्लीट कर लें और डेटा को एक्सपोर्ट कर लें। अगर आप डेटा को एक्सपोर्ट नहीं करेंगे तो एन्यूमरेशन एप्लीकेशन में वो इंपोर्ट नहीं हो सकेगी। तो उसके लिए आप डेटा को एक्सपोर्ट का बटन दबा के एक्सपोर्ट कर लें। आपकी स्क्रीन पर एक्सपोर्ट का बटन दस्तियाब है। तो अब चलते हैं एन्यूमरेशन एप्लीकेशन में। एन्यूमरेशन एप्लीकेशन ऑन करके सबसे पहला काम ये करना है कि डेटा इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट का बटन आपके स्क्रीन के ऊपरी हिस्से में मौजूद है। तो सबसे पहले आप डेटा इंपोर्ट कर लें। डेटा इंपोर्ट करने में एक से दो तीन मिनट लग सकते हैं, तो उसके इंतज़ार फरमाएं, डेटा इंपोर्ट होने दें। डेटा इंपोर्ट कंप्लीट हो जाए तो आप देखेंगे कि आपके पास स्क्रीन पर इमारत और घरानों की तादाद आपके स्क्रीन के ऊपर ही आ जाएगा। जो कि आपने लिस्टिंग में दर्ज किए थे वो पूरी डेटा एन्यूमरेशन एप्लीकेशन के अंदर इंपोर्ट हो जाएगी। ये डेटा एक लिस्ट की सूरत में नीचे ब्लॉक वाइज आपको शो होती रहेगी। आप अपने पहले ब्लॉक को ओपन कर लें और पहली इमारत को ओपन कर लें। पहली इमारत को ओपन करते ही घर के फैमिली का जो सरबराह है जो आपने इंदराज किया था उसका, उसके बारे में आपसे डेटा पूछा जाएगा। उस डेटा में क्या क्या सवाल हैं फैमिली सरबराह के बारे में, तो मैं आपको पता चलूँ वो ये सवालात हैं। ये सवालात तकरीबन छब्बीस सवाल हैं फैमिली के हेड के बारे में और उनके जो रिलेशंस होंगे अदर मेंबर्स उनके बारे में सेम सवालात होंगे, वो आपने डेटा पोर करने होंगे। सबसे पहले तो आपने जो नाम दिया था फैमिली हेड का वो तो ऑटोमेटिकली आ गया होगा। उसके बाद उसका एज आएगा, उसका जेंडर, मैरिटल स्टेटस आएगा, फिर उसका रिलीजन आएगा, फिर मदर टंग होगा उसका, फिर नेशनलिटी। उसके बाद सवाल है कि लिटरेट है कि नहीं। अगर लिटरेट है तो उसके बाद दूसरा ऑप्शन आएगा आपके पास कि इनरोलमेंट स्टेटस, क्या वो अभी तक पढ़ रहा है। अगर पढ़ रहा है तो आप इनरोलमेंट स्टेटस पर उसको येस का करेंगे।
उसके बाद है choose of medium of education, यानी कौन सी मीडियम में वो पढ़ रहा है तो वो आपको वो दर्ज करना होगा। इसके बाद है पास्ट एजुकेशन लेवल, यानी कितनी जमात पढ़ चुका है तो वो आपको दर्ज करने हैं। उसके बाद है फील्ड ऑफ एजुकेशन, किस फील्ड में उसने एजुकेशन हासिल किया है। उसके बाद ऑप्शन आपके पास ऑप्शन आएगा कि पिछले बारह माह में उसने कोई प्रॉफिटेबल कमाई की है या नहीं की है, अगर की है तो आप उसको दर्ज करेंगे। इसके बाद है टाइप ऑफ वर्क, यानी किस किस्म का काम करता है तो आपको वो दर्ज करना होगा। इसके बाद ऑप्शन है कि क्या काम के लिए दस्तयाब है, क्या वो काम करना चाहता है कि नहीं करना चाहता। अगर काम करना चाहता है तो हाँ पर क्लिक करें, वरना ना पर क्लिक करें। इसके बाद ऑप्शन है कि वो काम की तलाश में है या नहीं है। अगर काम की तलाश में है तो आप उसको येस में करेंगे, वरना नो में करेंगे। इसके बाद अगला सवाल है कि क्या वो काम करना चाहता है, काम करेगा। अगर काम करना चाहता है तो हाँ पे क्लिक करें, वरना ना पे क्लिक करें। अगर आप ना पे क्लिक करेंगे तो एक और ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। वो पूछ रहा है कि क्यों काम नहीं करना चाहता, क्या वजह है। तो आपको वजह है आपको देनी पड़ेगी। उस वजह में यह है कि लैंडलॉर्ड है, उसकी अपनी एग्रीकल्चर है, या पहले से कोई एम्प्लॉय वगैरह है, तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद ऑप्शन है कंट्री ऑफ बर्थ, किस मुल्क में पैदा हुआ वो देना है, कौन से तहसील में पैदा हुआ वो देना है, शहरी इलाके में पैदा हुआ या देही इलाके में वो देना है आपने। इसके बाद आज सवाल आ रहा है कि इस डिस्ट्रिक्ट में कितने अरसे से वो रह रहा है, तो वो भी आपको सालों के हिसाब से, एक साल दो साल के हिसाब से जितने साल उसको गुजर चुके हैं वो आपको दर्ज करने होंगे। इसके बाद अगर आप यहाँ पर अगर आप यहाँ पर ये टिक करते हैं कि ये पैदाइशी इसी डिस्ट्रिक्ट में रह रहा है तो नीचे आए हुए दो ऑप्शन बंद हो जाएंगे। नीचे हुए अगर आप इसमें ये कहते हैं कि ये किसी और डिस्ट्रिक्ट से मूव होकर आया है, यानी दो साल पहले, एक साल पहले या छः माह पहले, तो नीचे दो और सवाल आ जाएंगे कि वो पूछ रहा है कि reason for moving from previous district, यानी पिछले डिस्ट्रिक्ट से मूव क्यों होकर आ गया, तो वो आप बताएंगे। या प्रीवियस माइग्रेशन कंट्री है कि अगर दूसरे मुल्क से आया है तो वहाँ से कौन से मुल्क से आया है वो आप बताएंगे। और प्रीवियस माइग्रेशन डिस्ट्रिक्ट है कि पिछले कौन से डिस्ट्रिक्ट से आया है वो आप बताएंगे। लास्ट जो सवाल है इसका आखिरी सवाल है कि हैव एनी डिफ़िकल्टी, क्या कोई मजबूरी है उसको, है डिफ़िकल्टी है, यानी सुनना उसमें क्या उसमें गूंगा है, बेरा है, लंगड़ा है, आँखों का मसला है उसको, वगैरह वगैरह के सवाल पहले से लिस्ट में मौजूद हैं, आप उनमें से उनका इंदराज करें। ये सवाल जो थे ये फैमिली मेम्बर्स के बारे में थे और हर फैमिली मेम्बर के बारे में ये सवाल आपने दर्ज करने हैं। यहाँ पर एक बात नोट कर लें कि घर का सरबराह कोई भी हो सकता है, चाहे मर्द हो या औरत हो। कम से कम दस साल का बच्चा भी घर का सरबराह हो सकता है। तो इसके बाद आ रहा है housing इंफॉर्मेशन। housing इंफॉर्मेशन में सबसे पहला सवाल ये है कि रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ हाउस, यानी घर का रिहायशी स्टेटस कैसा है। आप अपने घर में रह रहे हैं, किराए के घर में रहते हैं, सरकारी क्वार्टर है व दीगर ऑप्शन आपके स्क्रीन पर मौजूद होंगे, उनमें से कोई भी आप एक सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है जेंडर ऑफ होम ऑनर, यानी घर जिसके नाम पर है उसका जेंडर क्या है, जेंट्स क्या है, मर्द है या औरत है। नंबर ऑफ रूम्स हैं, घर में कितने कमरे हैं ये पूछने हैं। पीरियड ऑफ होम कंस्ट्रक्शन, घर कितने साल पहले बना है ये पूछना है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल ऑफ वाल्स, घर के दीवार किस चीज़ से बने हुए हैं, जिसमें तीन ऑप्शन आपके पास होंगे। इसमें ईंट है, ब्लॉक है और स्टोन है, और चौथा दीगर का ऑप्शन भी होगा। इसके बाद कंस्ट्रक्शन मटेरियल ऑफ रूफ है, यानी छत की मटेरियल कौन सी इस्तेमाल किया गया है, इसमें आरबीसी है या आरसीसी है या लकड़ी बांस वगैरह के ऑप्शन आपके स्क्रीन पर मौजूद होंगे, उनमें से आपको कोई एक सेलेक्ट करना होगा। Drinking water inside and outside के पीने का पानी जो है घर के अंदर और बाहर जो इस्तेमाल होता है वो कौन सा है, उसके बारे में ऑप्शन आपके स्क्रीन पर मौजूद होंगे, उनमें से आपको सेलेक्ट करना है। सोर्स ऑफ ड्रिंकिंग वाटर है कि आप जो पानी इस्तेमाल करते हैं वो कहाँ से लाते हैं, जिसमें टैप वाटर है, वेल है, हैंड पंप वगैरह हैं। Light source in the house, घर के अंदर रोशनी का ज़रिया क्या है, आप दिया जला के घर को रोशन करते हैं, बिजली के बल्ब जला के रोशन करते हैं, मोमबत्ती वगैरह के ऑप्शन आपके स्क्रीन पर मौजूद होंगे। कुकिंग सोर्स ऑफ होम, घर में खाना पकने के लिए जो सोर्स इस्तेमाल करते हैं वो कौन सी सोर्स इस्तेमाल करते हैं, गैस इस्तेमाल करते हैं, इलेक्ट्रिक चूल्हा इस्तेमाल करते हैं, लकड़ी जलाकर खाना पकाते हैं, ये सवाल आपने पूछने होंगे और पूछकर टैब में दर्ज करने होंगे। टाइप ऑफ किचन फैसिलिटी, कि घर में जो आपका किचन है वो कंबाइन है, सेपरेट है या ओपन किचन है। ओपन किचन से मुराद जो गांव वगैरह में ओपन किचन होते हैं बाहर वो होते हैं। इसके बाद है type of bathroom facility. Bathroom facility कैसी है वो आपको दर्ज करना है पूछ के, उनके ऑप्शन स्क्रीन पर मौजूद हैं। टाइप ऑफ टॉयलेट फैसिलिटी है कि टॉयलेट फैसिलिटी आपकी किस तरह की है वो आप दर्ज करेंगे। टॉयलेट फैसिलिटी कनेक्टेड विथ, ये ऑप्शन जो है बता रही है आपको कि आपका टॉयलेट जो है किस चीज़ के साथ कनेक्ट है, यानी कि उसका सेवरेज कहाँ जाता है। उसमें है जो सेवरेज है जैसे कि वासा वगैरह के होते हैं, ड्रेनेज वगैरह, और दीगर ऑप्शन आपके स्क्रीन पर मौजूद होंगे। मोड ऑफ कम्युनिकेशन है कि आप घर में कौन से कम्युनिकेशन इस्तेमाल करते हैं, जिसमें टीवी है, मोबाइल है, लैपटॉप, कंप्यूटर, इंटरनेट वगैरह।
जितने भी कम्युनिकेशन मोड्स इस्तेमाल हो रहे हैं घर में, पूछ कर वो दर्ज कर लेने हैं। आप एक से ज़ायद मोड भी दर्ज कर सकते हैं। इसके बाद आखिरी सवाल जो है, एनी वन लिविंग अब्रॉड, यानी घर से बाहर यानी मुल्क और मुल्क से बाहर कोई शख्स रहता है आपकी फैमिली का, अगर है तो उसको भी दर्ज करें। तो ये सवाल थे housing इंफॉर्मेशन के बारे में और मेमोरी फैमिली मेम्बर के बारे में सवाल मैंने आपको पहले बता दिए हैं। अगर इन सवालों के जवाबात में कोई मुश्किल आ रही हो या कोई सवाल समझ में नहीं आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर पूछ लें, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको गाइड करूँगा और आपको कोई परेशानी नहीं होगी। बाकी एक दो दिन रह चुके हैं काम स्टार्ट होने में, तो जल्दी से तैयारी कर लें। अगर कोई सवाल का जवाब आपको ना आता हो तो टैब के अंदर बुकलेट मौजूद हैं, वहाँ से बुकलेट डाउनलोड कर लें। पीडीएफ की सूरत में, वीडियोज़ की सूरत में भी अवेलेबल हैं। तो टैब के अंदर जाएं, यूज़र मैनुअल में आप वहाँ से ये चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर हर सवाल का जवाब आपको मिलेगा। आज की वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है और बहुत सारी बातें आपसे करनी है, लेकिन इतनी लंबी वीडियो हो जाएगी तो आप परेशान हो जाएंगे। अब इसका यही एक हल है कि जो सवाल आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको फ़ौरन से आप नोट कर लें और कमेंट में लिखते हैं, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको जवाब सेंड कर दूंगा। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर कर लें दोस्तों में, ताकि जिसको भी कोई परेशानी हो तो इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो से उसको आसानी हो जाएगी। अगर किसी के मन में और कोई सवाल हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हैं। इन तमाम सवालों की डिटेल और भी हैं, लेकिन वक्त कम है इसलिए माज़रत। तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।